दोस्तों, अभी के समय में फीमेल को लेकर इतना ज्यादा मीम्स क्यों बन रहा है कि वह अपनी बातों को एक दूसरे महिला के साथ शेयर किए बिना क्यों नहीं रह पाती है? वह अपनी हर बात को एक महिला से दूसरी महिला के बीच में क्यों बांटती रहती है? दोस्तों, इसका जवाब जानने के लिए हमें महाभारत के उस फेस में जाना होगा जब युद्ध के समाप्त होने के बाद माता कुंती मृत्यु व्यवस्था में पड़े अंगराज कर्ण को अपनी गोद में लेकर पिलक पिलक कर रो रही थी। इस दृश्य को देखकर कुंती के पांचों पुत्र हैरान हो गए थे। उन्हें बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था, एक शत्रु के लिए हमारी माता इतना पिलक पिलक कर क्यों रो रही है। इस बात से व्याकुल होकर कुंती के ज्येष्ठ पुत्र ने उनसे पूछा कि मां, आप शत्रु के लिए इतना क्यों रो रही हो? तभी कुंती ने एक ऐसी बात कर दी जिससे कि सभी के सभी दंग रह गए। कुंती ने क्रोध में आकर कहा कि यह जो कर्ण था, यह मेरा पुत्र था, परंतु भाइयों में सबसे बड़ा था। उनका जन्म पांडवों के विवाह होने से पहले हुआ था। इस बात को जानकर युधिष्ठिर बहुत ही दुखी हो गया। युधिष्ठिर ने गुस्से से कहा है, यह जो पूरा युद्ध हुआ है, यह माता कुंती आपकी वजह से हुआ है। आप हमें यह बात पहले बता देते तो शायद यह युद्ध नहीं होता। और उसी में क्रोध में आकर युधिष्ठिर ने समस्त नारी जाति को एक श्राप दिया।
मैं अपने ज्येष्ठ भ्राताश्री के शव को साक्षी मानकर सारी नारी जाति को श्राप देता हूं कि आज के उपरांत वो कभी कोई भेद नहीं छुपा सकेगी।
युधिष्ठिर ने अपनी माता को जो श्राप दिया था, वह श्राप आज के समय में भी हमें नजर आता है। अगर माता कुंती चाहती तो यह युद्ध को रोक सकती थी। अगर वह अपने पुत्रों को यह बात बता देती तो शायद यह युद्ध नहीं होता। माता कुंती की एक भूल के कारण यह श्राप समस्त नारी जाति को भुगतना पड़ रहा है। तो दोस्तों, आपको यह बात पहले पता थी, हमें कमेंट में जरूर बताएं। और दोस्तों, महाभारत और रामायण से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.